Hey guys, welcome back to my kitchen. और आज हम बनाने जा रहे हैं एग मसाला पुलाव, जो झटपट से बन जाता है और बहुत टेस्टी होता है। तो चलिए आज की रेसिपी हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है, जिसमें मैंने दो बड़े चम्मच तेल ले लिए हैं और उसी चम्मच से मैंने दो बड़े चम्मच घी ले लिए हैं। आप चाहें तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने उस जैसे ही तेल गर्म हुआ जीरा डाल दिया है एक चम्मच भर के। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज ले लिया है, वो डाल दिया है। और अब हम इन दोनों को मिक्स कर देंगे। और जैसे ही प्याज जो है थोड़ा सा पिंक हो जाएगा तो मैं यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी। और फिर अब हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और थर्टी फोर्टी सेकेंड्स के लिए क्या करेंगे, हम इन दोनों को छोड़ देंगे ताकि ये दोनों आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं। और उसके बाद हम इसमें मसाले डालने का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो है वो आधी चम्मच हल्दी ले ली है, एक चम्मच भर के मैंने मिर्ची पाउडर ले लिया है और डेढ़ चम्मच भर के मैंने धनिया पाउडर ले लिया है। तो यहाँ पर अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और प्याज के साथ जो है इसे थोड़ा सा भुनने देंगे अच्छे से, जो है दो मिनट के लिए मिनिमम हम इसे छोड़ देंगे ताकि, और आप यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है ताकि आपका जो प्याज है वो जले ना और मसाले के साथ जो है अच्छे से भुन जाए। तो यहाँ हम इसे छोड़े हुए दो मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पे इसने ऑलरेडी तेल भी छोड़ना शुरू कर दिया था। तो यहाँ पे मैंने एक छोटे साइज़ का जो टमाटर है उसको बारीक काट लिया है, वो मैंने डाल दिया है। और दो हरे मिर्च ले ली है हमने, वो काट के डाल दिया है। फिर हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर मैं यहाँ पे स्वाद अनुसार जो है वो नमक डाल लूँगी। और मैंने नमक इस टाइम पे इसलिए डाला है ताकि जो ये है, ये हमारे नमक जो है वो हमारे टमाटर को गलाने में हेल्प करे। फिर उसके बाद मैं इसे दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दूँगी ताकि जो टमाटर का पीसेस होता है वो अच्छे से गल जाए और हमारा जो मसाला है वो सारे जो है अच्छे से पक जाए। और यहाँ पे फिर मैंने कढ़ाई पे मसाले को एक साइड कर लिया है और तीन अंडे ले लिए हैं और इन अंडों को मैंने फेंट लिया है। और मैंने मसाले को साइड किया था, उसके दूसरे साइड में मैंने जो है वो एग का फेंटा हुआ चीज़ मैंने डाल दिया है। यहाँ पे मैं गैस का जो लो है वो मीडियम कर दूँगी। उसके बाद मैं धीरे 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 जो अंडे का फेंटा हुआ पोर्शन है उसको जो बनाया हुआ मसाला था प्याज टमाटर के साथ मैं मिक्स करती रहूँगी। जो मतलब हमें बेसिकली इसका egg bhurji बनाना है तो हम इसे मिक्स करते रहेंगे जब तक ये सारे पार्ट सेपरेट ना हो जाए तब तक आप इसे अच्छे से पकाइए। फिर यहाँ पे मैंने धनिया पत्ती डाल दिया है और इसे मैंने धनिया पत्ती के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है।
अब मैं क्या करूँगी, गैस का लौ एकदम कम कर दूँगी और यहाँ पे मैंने जो है दो लोगों के हिसाब से चावल डाला है। आपके पास अगर बचे चावल है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप अलग से चावल भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इन सब चीज़ों को अच्छे से चावल के साथ मिक्स कर दिया है। ये देखिए, मैं अच्छे से इसे मिक्स कर दे रही हूँ। उसके बाद अब हम एंड में थोड़ा आधा चम्मच के करीब जो है गरम मसाला ले लेंगे। और मुझे लग रहा था कि यहाँ पे मैंने नमक थोड़ा कम लिया है, टेस्ट करने के बाद मुझे पता चला तो मैंने थोड़ा सा और नमक ऐड कर दिया है। आप भी अपने हिसाब से जो है नमक टेस्ट कर सकते हैं। ये देखिए, मैं यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ। उसके बाद मैं क्या करूँगी, अंडा जो बॉयल एग होता है उसको मैंने क्रश कर लिया था, जिसे हम अदरक क्रश करते हैं ना, उसे मैंने क्रश कर लिया है। और उसके बाद मैंने इसे चावल के ऊपर डाल दिया है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट के लिए गैस को ऐसे मीडियम लो में छोड़ देंगे। और फिर ये देखिए, हमारा जो egg pulao है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो जाता है। और आपकी ये रेसिपी जो है मुश्किल से पंद्रह मिनट लेगी और इतनी टेस्टी बनकर तैयार होगी कि ये सबको पसंद आएगी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और अपने दोस्तों को भी ये रेसिपी बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.